अस्सलाम वालेकुम, this is Amir Rafiq from 5G Properties, जो कि capital smart city और लाहौर स्मार्ट सिटी का नंबर वन सेल्स पार्टनर है। फर्स्ट मई की रिकॉर्डेड वीडियो है। Overseas Prime पर बहुत FASTEST DEVELOPMENT का काम चल रहा है और रिसेंटली मैंने वीडियो बनाई है कि इसका मास्टर प्लान में काफ़ी ज़्यादा चेंजिंग्स आ चुकी हैं। आपने मास्टर प्लान की अपडेटेड वीडियो देखनी है ताकि आपको overseas Prime की लेटेस्ट अपडेट से आगाह रखा जा सके इस वीडियो में। सेक्टर जी में 90 परसेंट दस मरला के प्लॉट्स हैं और 180 फीट फेसिंग एक कनाल की प्लॉट्स की लेन भी मौजूद है। पूरे Overseas Prime में सबसे तेज़ी से काम जिस ब्लॉक पे हुआ है वो सेक्टर जी ही है। ये नीचे आप देख सकते हैं, यहाँ पर विलास की कंस्ट्रक्शन एक कनाल की शुरू हो चुकी है, जिसको capital smart city के मैनेजमेंट ने अभी तक सेल आउट नहीं किया, बहुत जल्द सेल आउट करेगी। रिसेंटली capital smart city के मैनेजमेंट ने न्यू रेट्स overseas Prime के निकाले थे। इससे यही अंदाज़ा हो रहा था या फिर overseas Prime में एक्सटेंशन आएगी या overseas Prime का पार्ट टू आएगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह न्यू मास्टर प्लान की अपडेटेड इमेज में आप देख सकते हैं overseas Prime की एक्सटेंशन आई है मेन बुलेवार्ड से लेफ़्ट साइड के ऊपर, जिसका तज़किरा मैंने overseas Prime के मास्टर प्लान की डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन में लास्ट वीडियो में कर चुका हूँ। ये आप देख सकते हैं एक कनाल की लेन और इसके साथ दस मरला के प्लॉट्स की लेन है और बीच में यहाँ पर park है। सेक्टर जी की अंडरग्राउंड पाइपिंग तमाम मुकम्मल हो चुकी है, सीवरेज की लेन बिछ चुकी है, इलेक्ट्रिसिटी पोल्स की इंस्टॉलेशन चल रही है, फुटपाथ्स का काम चल रहा है। Park की लेफ्ट साइड के ऊपर और नेक्स्ट आगे जितनी भी आप लेन्स देखेंगे सेक्टर जी की, ये तमाम दस मरला की स्ट्रीट्स ही हैं। इस राउंड अबाउट की लेफ्ट साइड के ऊपर सेक्टर एफ है, जिसका हम बाद में तज़किरा करेंगे। ये आप देख सकते हैं जैसे जैसे अंडरग्राउंड पाइपिंग का काम मुकम्मल होता जा रहा है, capital smart city की मैनेजमेंट रोड कारपेटिंग करती जा रही है। Overseas Prime में capital smart city ने दस मरला के तीन ब्लॉक्स को रखा हुआ है। एक सेक्टर जी है जो कि आपकी स्क्रीन के ऊपर है, जबकि मेन बुलेवार्ड की लेफ़्ट साइड के ऊपर सेक्टर एल है और सेक्टर जे है। सेक्टर जे में सात मरला और दस मरला की कटिंग्स हैं। ये आप देख सकते हैं सेक्टर जी के इख्तिताम के हम बिल्कुल करीब हैं। नीचे अंडरग्राउंड तमाम पाइपिंग्स मुकम्मल हो चुकी हैं, रोड कारपेटिंग का काम चल रहा है। ये रिकॉर्ड मैंने अट्ठाईसवें या उनतीसवें रमज़ान को की थी, इसलिए मशीनरी park थी और छुट्टियों पे थी, लेकिन यहाँ पर रिकॉर्ड डेवलपमेंट का काम हुआ है रमज़ान के ड्यूरेशन में। सेक्टर जी के इख्तिताम में झीलनुमा park और उसके बाद अब जो सेक्टर आपकी स्क्रीन के ऊपर आएगा ये है सेक्टर डी। इस park को ये इंपॉर्टेंस हासिल है कि ये park बाकी सेक्टर parks में सबसे बड़ा park है। सेक्टर जी से ज़्यादा हाइटेड लोकेशन के ऊपर सेक्टर डी आपकी स्क्रीन के ऊपर। सेक्टर डी कम्प्लीटली सात मरला का सेक्टर है, जिसमें स्ट्रीट साइज़ फोर्टी फीट का है। सेक्टर डी का अर्थवर्क मुकम्मल है, लेंस की कटिंग चल रही है, बहुत जल्द यहाँ पर अंडरग्राउंड पाइपिंग का काम शुरू हो जाएगा। Overall capital smart city overseas prime को possession by the year end देने में पॉसिबल होगा। सेक्टर डी में नौ स्ट्रीट्स हैं, जिसमें street number one park facing है और स्ट्रीट नंबर नाइन जो है सेक्टर सी फेसिंग है। आपकी स्क्रीन के ऊपर एक रोड की कटिंग है। इस रोड की कटिंग से नीचे सेक्टर डी है और इसके बाद सेक्टर सी है। सेक्टर सी में भी माइनर सी चेंजिंग हुई है। इसमें पार फेसिंग एक स्ट्रीट की एडिशन हुई है। फ्रंट बैक प्लॉट ओपन है। ये बारह मरला के प्लॉट्स बहुत बहुत ज़्यादा प्राइम लोकेशन के ऊपर है। सेक्टर सी पर थोड़ी देर बाद डिटेल डिस्कशन करेंगे। बारह मरला के प्लॉट्स सेक्टर सी में और बी में हैं। Overseas Prime का एक प्लस पॉइंट ये है कि एक्सेस रोड थ्री से भी ये कनेक्टेड है और एक्सेस रोड वन से भी, यानी कि एक्सेस रोड थ्री वो रोड है जहाँ से आप करंटली chakri road से capital smart city में इंटर होते हैं और एक्सेस रोड वन वो वाली रोड है जो कि मेन एंट्रेंस है Overseas Prime की, जहाँ से इस वीडियो का आगाज़ हुआ था। ये सामने आपकी कनेक्टिंग रोड और इसकी लेफ़्ट साइड के ऊपर सेक्टर बी। सेक्टर बी का ये एक कनाल का एरिया है। कटिंग वाइज आप देख सकते हैं ये एरिया हाइटेड लोकेशन के ऊपर है सेक्टर बी के बनस्बत बाकी प्लॉटिंग एरिया के। हाइटेड लोकेशन के ऊपर कटिंग यहाँ चल रही है। कुछ एरियाज़ के ऊपर कमर्शियल फेसिंग आप ये देख सकते हैं। यहाँ पर सीवरेज का काम चल रहा है। यहाँ पर फिलिंग तकरीबन ना होने के बराबर है सेक्टर बी के एक कनाल एरिया में। ये आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर एक कनाल का एरिया, जिसके राइट साइड के ऊपर फेसिंग एक्सेस रोड थ्री कमर्शियल्स की लेन है, जबकि इसकी बैक साइड के ऊपर एक कनाल का प्लॉटिंग एरिया है। एक कनाल के बाद बारह मरला का एरिया और आपकी स्क्रीन के ऊपर झील के करीब सात मरला का प्लॉटिंग एरिया है। सात मरला की लैंड के ऊपर भी फिलिंग नहीं है, जबकि बारह मरला की लैंड के ऊपर शायद माइनर सी फिलिंग हो, माइनर से मुराद तीन चार फुट या मैक्सिमम पाँच फुट की फिलिंग हो। सेक्टर ए में 9.3 मरला के टाउन हाउसेज हैं, जिसका रिसेंटली मास्टर प्लान अपडेटेड में इसको रिवील किया गया है। एक स्ट्रेंज कटिंग है 9.3 मरला की, डुप्लेक्स विलाज या टाउन हाउसेज यहाँ पर होंगे। Plus access road three facing massive commercial area भी सेक्टर ए का हिस्सा है। सेक्टर ए को भी लॉन्च नहीं किया गया, जिसको बहुत जल्द कैपिटल हिल्स के विलास के साथ लॉन्च कर दिया जाएगा। सेक्टर ए कैपिटल हिल्स का हिस्सा है। Overseas Prime में सेक्टर बी सबसे निचली सतह पे है, उसके बाद सेक्टर ए आता है, जबकि रिमेनिंग जितने भी सेक्टर्स हैं वो हाइटेड लोकेशन के ऊपर है। अब हमारा ड्रोन सेक्टर बी को क्रॉस करते हुए सेक्टर सी की तरफ जाएगा। ये निचली सतह पर सेक्टर बी और यहाँ पर एक्सक्लूसिवली बारह मरला की कटिंग है, जहाँ पर सेक्टर बी लिखा गया था। उसके बाद ये जो आप छोटा पहाड़ी नुमा एरिया देख रहे हैं, यहाँ पर एक park है और उसके बाद अब हम जिस तरफ जा रहे हैं ये यहाँ है सेक्टर सी। सेक्टर सी बारह मरला का ब्लॉक है और छोटा सा ब्लॉक है। अब इस हिल की फेसिंग पे बिल्कुल इस हिल के ऊपर बारह मरला की कटिंग्स को इंट्रोड्यूस किया गया है, जिसकी फ्रंट और बैक ओपन है। ये बारह मरला की स्ट्रीट बहुत ज़्यादा प्राइम लोकेशन पे है। सेक्टर सी में माइनर कटिंग हुई है, उसके बाद अभी तक यहाँ पर मुकम्मल कटिंग का काम शुरू नहीं हुआ। वजह यह है कि पहले सेक्टर डी को मुकम्मल किया जाएगा, उसके बाद सेक्टर सी की तरफ मशीनरी को शिफ्ट किया जाएगा। होपफुली Overseas Prime की possession by the end of year 2022 ये पोजीशन देने की कंडीशन में होंगे और मोस्ट लाइकली आपको विद इन अ ईयर मुकम्मल पोजीशन दे दी जाएगी। सात मरला का एक और सेक्टर, सेक्टर ई, जो आपकी स्क्रीन के ऊपर है। सेक्टर ई में भी अभी तक कटिंग का काम मुकम्मल नहीं हुआ। यहाँ पर अभी फोकस ओवरहेड ब्रिज के ऊपर चल रहा है, जिसकी आप अंडरग्राउंड टैंकी अपने सामने बनते हुए देख सकते हैं। इसकी मुकम्मल होने के बाद फिर इसकी कटिंग का काम शुरू हो जाएगा। सेक्टर ई में फिलिंग नहीं है, I repeat, बगैर फिलिंग वाला ब्लॉक है। सेक्टर ई सात मरला का ब्लॉक है। Overseas Prime के मेन बुलेवार्ड से हार्डली कुछ मीटर्स के फासले के ऊपर है। सेक्टर ई बड़ी प्राइम लोकेशन पर है, सात मरला की कैटेगरी में। सात मरला में sector J, sector E, sector D और सेक्टर बी में सात मरला के प्लॉट्स हैं। आपकी स्क्रीन के ऊपर सेक्टर एफ, सेक्टर एफ बहुत ही ज़्यादा हाइटेड लोकेशन पे, इनफैक्ट Overseas Prime के सबसे ज़्यादा हाइटेड लोकेशन पर सेक्टर एफ ही है। ये जो स्ट्रीट आपके सामने है इस और वो जो एक मकान बनता हुआ आपकी स्क्रीन के ऊपर, यहाँ पर चार कनाल की स्ट्रीट है facing Capital Hills and golf course, और इस रोड की बैक साइड के ऊपर फेसिंग सेक्टर एफ दो कनाल की स्ट्रीट है। सेक्टर एफ मेरा फेवरेट ब्लॉक because बहुत ही ज़्यादा हाइटेड लोकेशन के ऊपर है। गोल्फ कोर्स का कंप्लीट व्यू यहाँ से मिलता है, कैपिटल हिल्स का कंप्लीट व्यू मिलता है। सेक्टर एफ की भी कंप्लीट लेवलिंग हो चुकी है और स्ट्रीट्स का लेआउट कुछ स्ट्रीट्स का निकला है। अभी तक मुकम्मल सेक्टर एफ की अंडरग्राउंड स्ट्रीट्स के ऊपर काम शुरू नहीं हुआ। स्टेप बाय स्टेप यानी कि सेक्टर बाय सेक्टर यहाँ से मशीनरी को डिप्लॉय किया जाएगा। अब आपकी स्क्रीन के ऊपर सेक्टर एच, सेक्टर एच के अपडेटेड मास्टर प्लान में capital smart city ने काफ़ी ज़्यादा चेंजिंग की है। एक कनाल का ब्लॉक है, बीच में कमर्शियल की पट्टी को इंट्रोड्यूस किया गया है, कमर्शियल सेक्टर्स को या कमर्शियल हब को यहाँ पर लाया गया है। Park की एडिशन हुई है। सेक्टर एच का फर्स्ट हाफ अर्थवर्क का कंप्लीट हो चुका है, स्ट्रीट्स का लेआउट भी निकल चुका है, जबकि सेकंड हाफ है टुवर्ड्स झील, वहाँ पर अभी तक अर्थवर्क का काम मुकम्मल नहीं हुआ। वजह आपके सामने है, ज़मीन एक्वायरेशन का प्रोसीजर अभी रिसेंटली मुकम्मल हुआ है सेक्टर एच का। होपफुली आप बहुत जल्द सेक्टर एच पर मशीनरी की डिप्लॉयमेंट देखेंगे। आपके सामने है सेक्टर एच से एडजेसेंट 180 फीट की मेन रोड, जो कि executive Block ब्रिज को क्रॉस करते हुए executive Block को और ओवरसीज सेंट्रल के साथ 400 फीट रोड को टच करेगी। रिसेंटली capital smart city के मैनेजमेंट ने ये ज़मीन एक्वायर्ड की है और यहाँ से कच्चा रास्ता Overseas Prime को कनेक्ट कर रहा है executive Block के साथ। होपफुली executive Block के क्लाइंट्स को इस रोड की एक्सेस के बाद बहुत ज़्यादा बूस्ट मिलेगा इनकी रीसेल में। इंटरचेंज पर जैसे ही मशीनरी डिप्लॉय होगी, overseas prime one of the hot favourite block होगा फॉर दी इन्वेस्टमेंट. इस रोड की मैंने एक सेपरेट वीडियो भी रिसेंटली बनाई है, आप उस पर इस रोड की एक्सेस या इम्पोर्टेंस का मुकम्मल रिव्यू देख सकते हैं। इस ब्रिज के लेफ़्ट साइड के ऊपर एक ग्रीन पैच है, वो एरिया सारा ग्रिड स्टेशन के लिए रिजर्व किया हुआ है। सामने जहाँ पर मकानात बने हुए हैं और पीछे झील, ये एरिया executive Block का सेक्टर बी है। इस वीडियो को यूट्यूब के ऊपर या बड़ी स्क्रीन के ऊपर देखें और कंप्लीट डिटेल्ड एनालिसिस कर सकते हैं आप। वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो को बनाते हुए ठीक ठाक मेहनत रिक्वायर्ड होती है, यही हमारी मोटिवेशन है, यही हमें ग्रो करेगी और मोटिवेट करेगी ताकि आपको लेटेस्ट अप टू डेट इन्फॉर्मेशन देते रहें। सेक्टर जे में सात मरला की कटिंग्स और दस मरला की कटिंग्स हैं। सेक्टर जे की फ्रंट साइड आप देख सकते हैं, कुछ एरिया में ब्राउनिंग हुई है, बाकी कुछ एरिया में ब्राउनिंग नहीं हुई, इसलिए इसके ऊपर फर्दर कुछ भी नहीं कह सकते capital smart city ने इसकी लैंड कितने परसेंट एक्वायर्ड की हुई है और कितने परसेंट एक्वायर्ड नहीं की हुई। इन शॉर्ट, मेन बुलेवार्ड की लेफ्ट साइड पे जितने भी ब्लॉक्स हैं उसके ऊपर कटिंग हो चुकी है, जबकि राइट साइड के वाले ब्लॉक्स के ऊपर अभी तक कटिंग का काम हार्डली फाइव टू टेन परसेंट हुआ है। मेन बुलेवार्ड के लेफ्ट साइड वाले ब्लॉक्स जिसमें sector J, sector K, sector L और सेक्टर एम है। होपफुली अपडेटेड मास्टर प्लान में जिस तरह capital smart city ने एरिया को एक्सपेंड किया है Overseas Prime की मेन बुलेवार्ड से लेफ्ट साइड के ऊपर, मुझे उम्मीद लग रही है कि capital smart city ने शायद majority of the land acquired कर ली है। और न्यू रेट्स को इसी वजह से इंट्रोड्यूस किया गया है कि ये chakri road फेसिंग लैंड काफ़ी ज़्यादा महंगी है, एक्वायरेशन एक कॉस्टली अमल है, प्लस आजकल जो महंगाई चल रही है डेवलपमेंट इसको करने में, वो भी capital smart city फ़िलहाल ख़ुद बेयर कर रही है। तो capital smart city ने अपडेटेड मास्टर प्लान के साथ अपडेटेड प्राइसेस भी लॉन्च की हैं। सेक्टर के एक कनाल का ब्लॉक है और इसमें एक स्ट्रीट दो कनाल की भी है। इसी तरह सेक्टर के की बैक साइड के ऊपर सेक्टर एल है, जहाँ पे शायद माइनर सी कटिंग हुई है। इसके अलावा फर्दर सेक्टर एम है जिसको रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया गया है, उसका मेकओवर किया गया है, यहाँ पर कमर्शियल हब बनाया गया है। इसलिए मेन बुलेवार्ड की लेफ़्ट साइड के ऊपर अभी तक उस खातर ख़्वाह डेवलपमेंट नहीं है। मेन बुलेवार्ड की राइट साइड के ऊपर एरिया मुकम्मल एक्वायर है और पोजीशन इंशाल्लाह आपको बहुत जल्द मिल जाएगी। जी व्यूअर्स, ये थी आज की वीडियो। Overseas Prime में करंटली तमाम चीज़ें रीसेल के ऊपर हैं। For booking and details video के ऊपर दिए गए नंबर पे राब्ता ज़रूर करें।